Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं आपकी हिंदी एजुकेटर रूपाली वर्मा। आज का वीडियो शुरू करें तो उससे पहले बता दें कि अद्भुत बैच शुरू हो चुका है। इसकी सारी जानकारी नीचे फ्लैश हो रहे नंबर पर आप प्राप्त कर सकते हैं और जल्द से जल्द जो है वो अद्भुत बैच को ज्वाइन भी कर सकते हैं। तो चलिए आज का टॉपिक हम लेकर आए हैं। class 8 का हमारा हिंदी व्याकरण का टॉपिक है मुहावरे, उसके multiple chocie questions. तो अभी तक हमने मुहावरे पढ़ लिए, क्या होते हैं, कितने सारे मुहावरे देखे, फिर हमने प्रश्नोत्तर किए, उनकी एक्सरसाइज करी, सब कुछ कर लिया। अब एमसीक्यूज करेंगे कि किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। देखिए कोई भी टॉपिक है उसके जितने क्वेश्चंस आप सॉल्व कर सकते हो उतने करो, उससे ये होगा कि आपके लिए वो टॉपिक उतना हैबिचुअल होता जाएगा, आप बहुत से नई नई चीज़ों के बारे में जानते जाएंगे। तो आज हम करने वाले हैं मुहावरे के multiple choice question. तो पहला हमारा जो प्रश्न है क्या है, तरणदीप की तो सबसे लड़ने की आदत है, तभी तो डैश है। क्या है? अपनी खिचड़ी अलग पकाना, मुंह की खाना, हाथ उठाना या रंगा सिहार होना। तो क्या उसकी आदत है तभी तो वो अपनी खिचड़ी अलग पकाता है। तो सही क्या होगा? अपनी खिचड़ी अलग करना पकाना मतलब वो अपना काम खुद ही करता रहता है, क्योंकि वो तो सबसे लड़ता रहता है, इसलिए वो सबके साथ मिक्सअप नहीं हो पाता है। शिक्षक के कक्षा से जाते ही बच्चों ने डैश लिया, क्या कर लिया? बात का बतंगड़ बना लिया, बाट जोहना, आसमान सिर पर उठाना या मिट्टी का माधव होना। तो सही क्या है? आसमान सिर पर उठा लिया। नेक्स्ट आते हैं, विवाह होते ही राम को डैश हो गया, क्या हो गया? आटे दाल का भाव मालूम होना, मन के लड्डू फोड़ना, लहू का घूंट पीकर रह जाना या माता ठनकना। तो शादी होते ही, विवाह होते ही राम को आटे दाल का भाव मालूम हो गया। उसे एक्चुअल में अब परिस्थितियां पता चली कि भाई मेहनत करो, क्या करो, तो कितना सब चीजें, कितने खर्चे होते हैं, ये सारी चीजों के बारे में। चोर पुलिस की डैश कर भाग गया, क्या करा गया? चोर पुलिस की डैश कर भाग गया। 9 2 11 होना, धाक जमाना, दौड़ धूप करना या आंखों में धूल झोंकना। तो क्या होगा? चोर पुलिस की आंखों में धूल झोंक कर भाग गया। जब रजत के पास धन दौलत ना रही तो मित्र भी डैश लगे, क्या करने लगे? नाम पर धब्बा लगाना, दांतों तले उंगली दबाना, पानी पानी होना या आंखें चुराना। तो क्या हुआ? मित्र भी आंखें चुराने लगे। भाई जब तक पैसा था मित्र पास थे, और जब पैसा चला गया तो मित्रों ने भी साथ छोड़ दिया। मैं रूपा से बड़ी आशा से रुपए मांगने गई थी, पर उसने तो मुझे डैश दिया, क्या दिया? पगड़ी उछालना, अंगूठा दिखाना, पानी पानी होना या बात का धनी होना। तो सही क्या होगा? उसने अंगूठा दिखा दिया, अर्थात उसने टोटली मना कर दिया।
कम अंक आने पर पिताजी ने मुझे डैश लिया। क्या लिया? त्योरियां चढ़ाना, बीड़ा उठाना, आड़े हाथों लेना या नजरों से गिराना। तो सही क्या हुआ? कम अंक आने पर पिताजी ने मुझे आड़े हाथों लिया, अर्थात मेरी अच्छे से खबर ली, खूब पिटाई भी करी और डांट भी खाई। भारतीय सेना ने शत्रुओं की डैश दी। क्या डैश दी? दांतों तले उंगली दबाना, तिल का ताड़ बनाना, जहर का घूंट पीना या ईंट से ईंट बजाना। तो भारतीय सैनिकों ने शत्रुओं की ईंट से ईंट बजा दी, अर्थात उन्हें पूरी तरीके से तबाह कर दिया। अपराधी को सामने पाकर इंस्पेक्टर का डैश गया। क्या गया? दांतों तले उंगली दबाना, खून खौलना, पैरों तले जमीन खिसकना या प्राणों की बाजी लगाना। तो क्या है? अपराधी को सामने पाकर इंस्पेक्टर का खून खौलने लगा, यानी कि उसे बहुत ज्यादा गुस्सा आने लगा कि भाई अपराधी मेरे सामने आ गया, तभी तो भाई इंस्पेक्टर गुस्सा आएगा, तभी तो वो एक्शन लेते हैं। प्रश्न संख्या 10 है, नेहा ने दीपक को समझाया कि गलत लोगों से दोस्ती करके डैश मत मारो। तो क्या नहीं करूं? अक्ल पर पत्थर पड़ना, अपने पांव पर स्वयं कुल्हाड़ी मारना, अड़ियल टट्टू या इशारे पर नाचना। तो क्या नेहा ने दीपक को समझाया कि गलत लोगों से दोस्ती करके अपने पांव पर कुल्हाड़ी मत मारो। उसे शिक्षक की नौकरी अवश्य मिल जाएगी क्योंकि उसने डैश रहे हैं। उपयुक्त मुहावरे के लिए रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। तो क्या होगा? अब क्योंकि उसने डैश रहे, क्या जी तोड़ मेहनत करना, बीड़ा उठाना, बाएं हाथ का खेल होना या पत्थर की लकीर होना। तो सही क्या होगा? उसे शिक्षक की नौकरी अवश्य मिल जाएगी क्योंकि उसने जी तोड़ मेहनत की है। आसमान पर चढ़ाना मुहावरे का अर्थ होगा, इस मुहावरे का सिर्फ आपको अर्थ बताना है। बहुत घमंड करना, कठिन काम के लिए उकसाना, बहुत हल्ला करना या अत्यधिक प्रशंसा करना। तो यहाँ पर आसमान सिर पर उठाने का तात्पर्य है बहुत अधिक जो है वो प्रशंसा करना। तो आसमान एक तो होता है आसमान सिर पर उठा लेना, एक आसमान पर चढ़ाना। तो आसमान पर चढ़ाना मतलब किसी को हम बहुत ज़्यादा प्रशंसा करें और उसे आसमान पर ले जाकर बैठा दे। तो एक दो चीज़ें हैं, कंफ्यूज नहीं होइएगा, मैं भी एक पल को अभी हुई थी कि शायद ये आंसर गलत है। क्या है? आसमान सिर पर उठाना होता है तो उसका मतलब होता है बहुत हल्ला करना, और एक होता है आसमान पर चढ़ाना यानी कि किसी की बहुत अधिक प्रशंसा करना। लाल पीला होने का क्या अर्थ है? मन ही मन प्रसन्न होना, क्रोध करना, बहुत खुश होना या रंग बदलना। तो यहाँ लाल पीला होने का तात्पर्य है क्रोध करना।
काम काज में कोरा होना, इस मुहावरे का अर्थ क्या होता है? काम काज में कोरा होना, काम पूरा नहीं करना, काम जल्दी खत्म करना, काम धीरे धीरे करना या काम ना जानना। तो काम काज में कोरा होने का तात्पर्य है काम नहीं जानना। जैसे हम लोग जब, जैसे अभी आप लोग पढ़ रहे हो, पढ़ने के बाद अभी जब पढ़ाई खत्म कर लोगे तो किसी भी काम में कोई भी काम करना शुरू करोगे ना, तो आप उस समय उस काम को जानते नहीं हो कि कैसे करना है, क्या करना है, तो तब आपको बोला जाएगा ये काम में कोरा है, अर्थात अभी उसे इस फील्ड की इतनी जानकारी नहीं है। फिर जब आप धीरे धीरे काम करोगे तो आप एक्सपीरियंस्ड हो जाते हो। प्रश्न संख्या 15 है, टस से मस ना होना। अब इसका क्या तात्पर्य है? कठोर होना, अपनी बातों से नहीं हटना, जगह बदलना या सहन करना। तो टस से मस नहीं होना वो है अपनी बातों से नहीं हटना, यानी कि जो बात मैंने कही है मैं उस पर अडिग हूं, मैं इससे बिल्कुल भी नहीं हिलूंगी, इसको बोलते हैं टस से मस नहीं होना। टांग अड़ाना, टांग अड़ाने का क्या तात्पर्य होगा? बदनाम करना, बिना कारण लड़ना, टांगों से लड़ना या रुकावट पैदा करना। तो टांग अड़ाने का सीधे सीधे तात्पर्य है कि यहाँ पर किसी काम में रुकावट पैदा की जाए। जैसे अब कहते हैं मेरे कामों में टांग मत अड़ाओ, कहने का मैं जो काम कर रही हूँ मुझे करते रहने दो, टांग फालतू की मत अड़ाओ। तो यहाँ पर मेरा अपना काम करने देना, यानी कि कोई भी रुकावट मेरे काम में पैदा नहीं करूँ। बुरी तरह हारना के लिए सही मुहावरा होगा। अब यहाँ पर दिया है, हम मान लीजिए हम बुरी तरह हार गए तो इसके लिए हम क्या मुहावरा इस्तेमाल कर सकते हैं? मुंह खून से भर जाना, मुंह ताकते रहना, मुंह की खाना या मुंह उतारना। तो बुरी तरह हारने का होगा मुंह की खाना, यानी कि हम मुंह के बल गिर जाते हैं, मुंह की खाए, यानी कि बहुत बुरी तरीके से हार गए। अग्नि परीक्षा देने का अर्थ क्या होगा? इसका क्या होगा? बहुत परिश्रम करना, धैर्य दिखाना, आग में कूद जाना या कठिन परिस्थितियों में पड़ना। तो यहाँ अग्नि परीक्षा देने का तात्पर्य होगा कठिन परिस्थितियों में पड़ना, मतलब हमारे सामने ऐसी परिस्थितियां हैं जैसे हम आग में चलें तो क्या होगा, भाई जाहिर सी बात है कि हमारे लिए वो रास्ता मुश्किल होगा। तो अब वो है, अब हम जो काम कर रहे हैं उसमें बहुत ज़्यादा परिश्रम है, बहुत ज़्यादा तकलीफें हैं, तो वो चीज़ें उसके लिए आप बोल सकते हो अब मैंने अग्नि परीक्षा दी, यानी कि हमारी जो सिचुएशंस थी वो बहुत ही ज़्यादा टफ सिचुएशंस थी। छाती पर मूंग दलना, इसका क्या तात्पर्य होगा? मेहनत का काम करना, बात बात पर लड़ाई करना, मूंग की दाल बनाना या पास रहकर दुख देना। तो यहाँ पर छाती पर मूंग दलने का तात्पर्य है पास रहकर दुख देना, यानी कि कोई व्यक्ति ऐसा है जो हमारे साथ ही रहता है और हम ही को दुख देता रहता है, तो कहते हैं आओ छाती पर मूंग दलो बैठकर, ऐसा बोलते हैं, ठीक है ना। तो पास हो और जो है वो परेशान भी करो, तो वो होता है।
तीर मारना, अब तीर मारना का क्या अर्थ है? युद्ध कला में अच्छा होना, शिकार करना, बड़ा काम करना या बहुत पैसे कमाना। तो यहाँ पर तीर मारने का तात्पर्य है बड़ा काम करना, यानी कि मेरे द्वारा बहुत बड़ा काम किया जाए तो उसे हम बोलेंगे तीर मारना। नेक्स्ट है रमेश सरकारी नौकरी के लिए इधर उधर डैश रहा है। अब इसके लिए हम सही मुहावरा क्या लेंगे? हवा खाना, खाक छानना, मेहनत करना या दादागिरी करना। तो यहाँ पर रमेश सरकारी नौकरी के लिए इधर उधर खाक छान रहा है। खाक छानने का मतलब तात्पर्य यहाँ पर हो गया इधर उधर सर्चिंग करना, जिसे हम बोलते हैं ना भाई यहाँ गए नहीं मिला, वहाँ गए नहीं मिला। अब जैसे घर में मम्मी ने आपको बोल दिया कि जाओ भैया धनिया पत्ती लेकर आओ, तो मैं एक सब्जी वाले के पास गए नहीं मिला, दूसरे के पास गए नहीं मिला, तीसरे के पास गए नहीं मिला, चौथे पांचवे के पास जाके कहेंगे तुमको मिला जाके, कहेंगे मम्मी आज मैं खाक छान कर ये धनिया लेके आया हूँ, मतलब इधर उधर भटक कर कहीं जाकर मैं धनिया मुझे मिली है। तो उसी तरीके से रमेश क्या है, वो नौकरी के लिए इधर उधर सर्चिंग कर रहा है, भटक रहा है। प्रश्न संख्या 22 है, नमक मिर्च लगाने का अर्थ क्या है? खाने में नमक और मिर्च डालना, दुख को बढ़ावा देना, घुमा फिरा कर कहना या बढ़ा चढ़ा कर कहना। तो नमक मिर्च लगाने का तात्पर्य है किसी बात को बहुत अधिक बढ़ा चढ़ा कर कहना। मान लीजिए जैसे होता है आपके घर में आप लोग दो भाई बहन हो, लड़ाई हुई आप दोनों के बीच में, मम्मी पापा प्रेजेंट नहीं थे। अब उतने में क्या हुआ कि भाई जब शाम को मम्मी पापा आए तो भाई आपने शिकायत करी और आपने क्या करी, अपने छोटे भाई की जितनी उसने करी थी उसमें और चार बातें ऐड करके बोल दी, तो इसको बोलेंगे नमक मिर्च लगाकर बात कहना। मेरे पिताजी ने ये कार अपनी डैश से ली है। अब इसके लिए हम क्या लिखेंगे? खेती करके ली है, सूझबूझ से ली है, गाढ़ी कमाई की ली है या परिश्रम के लिए। तो सही क्या है? मेरे पिताजी ने यह कार अपनी गाढ़ी कमाई से ली है। गाढ़ी कमाई का तात्पर्य होता है बहुत मेहनत कर कर कमाया गया जो पैसा होता है उसे हम गाढ़ी कमाई कहते हैं। प्रश्न संख्या 24 है, खरी खोटी सुनना का अर्थ क्या होगा? जोर से बोलना, भरा बुरा कहना, अच्छा अच्छी बताना या नीचा दिखाना। तो यहाँ खरी खोटी सुनने का मतलब होता है भला बुरा कहना। किसी को हम बहुत ही ज्यादा भला बुरा कहें तो उसके लिए हम कहते हैं कि हाँ खरी खोटी सुनाई है। आंखों का काजल चुराना, इस मुहावरे का तात्पर्य क्या है? सफाई से चोरी करना, काजल की चोरी करना, आंखों को नुकसान पहुंचाना, प्यार का इजहार करना। तो यहाँ आंखों से काजल चुराने का तात्पर्य है कि बहुत ही सफाई से चोरी करना। अब देखिए आंख हमारी ऐसी होती है कि हल्का सा भी हाथ लगे तो हमारी आंख झपक जाती है। अब यहाँ लगे काजल को अगर कोई चुरा ले जाए, यानी कि बहुत सफाई से वो काम किया गया कि सामने वाले को पता भी ना चले।
तो चोरी ऐसा करे कि मेरे आंखों के सामने से या मेरे बगल से चीज चोरी हो जाए और मुझे पता ना चले, तो इसको कहते हैं आंखों से काजल चुराना। तो देखिए फटाफट muhavare हो गए सारे, सब एमसीक्यूज कंप्लीट। तो इसी तरीके से अर्थ पता है तो इनको करने में समय नहीं लगना है। तो अब आप देख लो कितने सही हैं कितने गलत हैं, उस हिसाब से आप काम करो। अगर आपको अभी भी लग रहा है कि चीज़ें हमारी ज़्यादा गड़बड़ हैं तो हम यही कहेंगे कि muhavare आपको जितने ज़्यादा हो सके, जहाँ हो सके आपको पढ़ना पड़ेगा, तभी सारी चीज़ें आपके लिए समझ में आएंगी। तो जो आपके सिलेबस में है वो तो आप पढ़िए ही पढ़िए, इसके अलावा कहीं आपको और भी मिलते हैं तो उनको भी पढ़िए। बाकी तो हमने आपको यहाँ पर वीडियो पे दिए ही हुए हैं तो उन्हें भी आप देख सकते हो। तो हमारा ये muhavare का टॉपिक यहाँ ख़त्म हुआ। नेक्स्ट अब जो हमारा टॉपिक शुरू होगा वो लोकोक्ति का होगा। तो बहुत ध्यान से उनको देखेंगे, उनको भी समझेंगे। तो वो हम नेक्स्ट वीडियो लेकर आए, लेकिन उससे पहले हम आपको ये बता दें कि आपके लिए magnet brains से अद्भुत बैच शुरू करना वाला है। अब ये जो शुरू करने वाले हैं इसके लिए आपको बहुत सारी जानकारी जाननी पड़ेगी कि कैसे शुरू होगा, कब शुरू होगा, इसमें हमें कैसे ज्वाइन करना है, सारी चीज़ें। तो उसके लिए इन्फॉर्मेशन लेने के लिए नीचे फ्लैश हो रहे नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं। इसके अलावा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको एक लिंक दिया गया है, उसके अंदर एक फॉर्म है, उस फॉर्म को आप फिल करिए, सबमिट कीजिए, आप तक सारी जानकारी पहुंचा दी जाएगी। तो अद्भुत बैच का हिस्सा बनिए और अपनी पढ़ाई बहुत अच्छे से करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट हमारे लोकोक्ति के एक्सप्लेनेशन वीडियो में और जानेंगे कि लोकोक्तियाँ क्या होती हैं, क्या परिभाषा होती है और कितनी सारी लोकोक्तियों को भी समझेंगे। Thank you for watching, bye bye.